Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में बात करेंगे आपके अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है यूनिट लेकर एक से आठ तक, ठीक है, यूनिट एक से आठ तक सभी को हमने डिस्कस कर लिया एक एक करके। आज हम अब हम बात कर रहे हैं आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, जिसमें हमने एक से लेकर, ठीक है, वन टू नाइन तक, एक से लेकर नौ तक हमने डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या पूछ रहा है, ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे। तो कह रहा है प्राकृतिक पॉलीमर, प्राकृतिक पॉलीमर का वर्गीकरण लिखिए। क्या लिखना है आपको? क्लासिफिकेशन करना है किसका? नेचुरल पॉलीमर का, ठीक है। या आपसे पूछ सकता है या करके कि प्राकृतिक पॉलीमर पर टिप्पणी लिखिए, या तो आपसे पूछ लेगा कि प्राकृतिक पॉलीमर का पॉलीमर का वर्गीकरण लिखिए, या पूछ लेगा कि प्राकृतिक पॉलीमर पर टिप्पणी लिखिए। जब ये लिखे आ जाए तो आपने लिखना है, ठीक है। आपने क्या लिखना है कि आपके जो प्राकृतिक पॉलीमर हैं उनको निम्न प्रकार वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। प्राकृतिक पॉलीमर्स को निम्न प्रकार वर्गीकृत किया गया है, निम्न चार प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। चार टाइप्स जो है इसके हैं। Classification of natural polymers based on structure, यानी कि संरचना के आधार पर आपके प्राकृतिक पॉलीमर को चार भागों में जो है वर्गीकृत किया गया है। किसके आधार पर? संरचना के आधार पर, संरचना के आधार पर, ठीक है। तो संरचना के आधार पर प्राकृतिक पॉलीमर्स कौन कौन से हो जाएंगे आपके? नंबर वन आपका क्या हो जाएगा? पॉलीसेकेराइड्स। क्या हो जाएगा? पॉलीसेकेराइड, यानी कि जब मोनोसेकेराइड दो या दो से अधिक मिलकर, ठीक है, जब दो या दो से अधिक मोनोसेकेराइड मिलकर एक बृहत अणु का निर्माण करते हैं तो वह कहलाता है आपका पॉलीसेकेराइड, ठीक है। इसमें आपके मोनोसेकेराइड मिले रहते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं आपके? सेलुलोज होता है, ठीक है, एल्गिनेट होता है आपका, डेक्सट्रॉन होता है आपका, काइटोसैन होता है एंड आपका पैलुटेन होता है, ठीक है, काइटोसैन एंड आपका पॉल्यूटेन, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके पॉलीसेकेराइड। मीन्स पॉलीसेकेराइड क्या है आपके? मोनोसेकेराइड, ठीक है। क्या होते हैं? मोनोसेकेराइड यूनिट्स। मोनोसेकेराइड की दो या दो से अधिक यूनिट जब आपस में कंबाइन कर लेते हैं तो वो क्या कहलाता है आपका? पॉलीसेकेराइड कहलाता है, ठीक है। जैसे सेलुलोज, ठीक है, एल्गिनेट, डेक्सट्रॉन और आपका काइटोसैन एंड आपका पॉल्यूटेन, ठीक है। ये सभी आपके क्या हो जाएंगे? वे पॉलीसेकेराइड हो जाएंगे, ठीक है। सेकंड अगर हम बात करें, फर्स्ट आपका पॉलीसेकेराइड हो गया, दूसरा आपका है पॉलीपेप्टाइड या पॉलीपेप्टाइड एंड प्रोटीन्स। तो पॉलीपेप्टाइड की अगर हम बात करें तो ये पॉलीपेप्टाइड कब होता है? जब इसमें पेप्टाइड बॉन्ड बनते हैं। क्या बनते हैं भाई? पेप्टाइड, पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है।
कितने होंगे आपके? दो से अधिक। कितने होंगे आपके? ठीक है, यानी कि पेप्टाइड जो कि आपके प्रोटीन्स के बीच में बनते हैं वो दो या दो से अधिक जब आपके पेप्टाइड बॉन्ड बन जाते हैं तो उसे कहते हैं हम पॉलीपेप्टाइड। ठीक है, जो आपका बृहत अणु बनता है वो क्या होता है? पॉलीपेप्टाइड। उसमें बहुत सारे पेप्टाइड बॉन्ड प्रेजेंट रहते हैं, जैसे आपका क्या होगा, जिलेटिन हो गया, ठीक है, एल्बुमिन हो गया, लेसिटिन हो गया एंड आपका लेग्यूमिन हो गया। ये सभी क्या है आपके पॉलीपेप्टाइड या आपके क्या है प्रोटीन्स हैं। ठीक है, क्या है आपके पॉलीपेप्टाइड या आपके प्रोटीन्स। पॉलीपेप्टाइड मीन्स आपके बहुत सारे पेप्टाइड बॉन्ड इसमें पाए जाएंगे, ठीक है, जो कि आपका एक नाइट्रोजन और एक कार्बन के बीच में बना रहता है। ठीक, थर्ड अगर हम बात करें तो कह रहा है आपका पॉलीन्यूक्लियोटाइड। क्या होता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, यानी कि न्यूक्लियोटाइड बहुत सारे आपके लगे होंगे। ठीक है, न्यूक्लियोटाइड बहुत सारे आपके लगे होंगे, जैसे कि आपका क्या हो जाएगा, डीएनए हो जाएगा और आपका आरएनए हो जाएगा। तो ये आपके क्या होते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड। ठीक है, फोर्थ अगर हम बात करें तो फोर्थ आपसे कह रहा है कि पॉलीएस्टर। क्या कह रहा है? पॉलीएस्टर, यानी कि एस्टर जब आपके बहुत सारे मिल जाते हैं, एक लंबी श्रृंखला बना लेते हैं, तो वो आपका क्या कहलाता है, पॉलीएस्टर कहलाता है। ठीक है, तो इस तरह से आपके चार टाइप हो जाएंगे। पॉलीएस्टर की अगर हम बात करें तो पॉली क्या हो जाएगा, थ्री हाइड्रोक्सी एल्को, थ्री हाइड्रोक्सी एल्कोनेट। क्या हो जाएगा, थ्री हाइड्रोक्सी एल्कोनेट, ये आपका क्या है, पॉलीएस्टर है। ठीक है, तो इस तरह से आपका जो है क्लासिफिकेशन यहाँ पर आपने लिख देना है। ठीक है, क्या लिखना है, classification of natural polymers based on किस पर, स्ट्रक्चर। ठीक है, संरचना के आधार पर जो है प्राकृतिक पॉलीमर्स का वर्गीकरण। ठीक, तो चार प्रकार के लिखना है, पॉलीसैकेराइड एग्जाम्पल, पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन एग्जाम्पल, पॉलीन्यूक्लियोटाइड एग्जाम्पल एंड आपका पॉलीएस्टर। ठीक है, तो इतने में आपका बस ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.